सो हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका आपके इस चहेते यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है gardening info. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन प्यारे से फूल कलांचो के ऊपर। तो दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले आपने चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, क्योंकि अभी winter का मिड चल रहा है और यही सीज़न होता है कलांचो के फ्लावरिंग करने का। अभी नवंबर से लेके जनवरी तक कलांचो का फ्लावरिंग सीज़न रहेगा और इसके आगे और कुछ दिन प्लांट पर फूल खिले ही रहेंगे, क्योंकि कलांचो के फ्लावर बहुत जल्दी मुरझाते नहीं, इजीली प्लांट पर एक से डेढ़ महीना टिके रहते हैं। वैसे तो कलांचो का प्लांट सिर्फ कहने के लिए हार्डी होता है, पर इसकी केयर में हमें बहुत कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है पानी देने का तरीका। क्योंकि कलांचो का प्लांट सेकुलेंट फैमिली का प्लांट है, जिसकी वजह से उसके स्टेम में पहले से ही पानी मौजूद रहता है। तो इससे तो आप समझ ही गए होंगे कि अगर सेकुलेंट प्लांट है या सेकुलेंट फैमिली का प्लांट है तो उसे पानी देने में हमेशा ध्यान रखा जाता है कि प्लांट की सॉइल वेट है या नहीं, क्योंकि अगर प्लांट की सॉइल पहले से ही वेट होगी या मॉइस्ट होगी तो इसमें हमें पानी नहीं देना है, क्योंकि पानी की अधिकता से सेकुलेंट पर बहुत जल्दी असर दिखने लगता है, जिसमें ब्रांचेस का काला हो जाना या फिर प्लांट से ब्रांचेस का टूट जाना या फिर रूट रॉट की वजह से पूरा प्लांट ही ऊपर से नीचे तक सूख जाना, ये सब ओवर वाटरिंग की वजह से ही प्लांट पर होता है। इसमें एक और बात शामिल है जिसमें पत्ते मुरझाए मुरझाए लगते हैं या फिर प्लांट के ऊपर ऐसे लटकने लगते हैं, ये भी एक ओवर वाटरिंग का ही कारण होता है। पर यहाँ पर एक बात और कि पत्तों का लटकना प्लांट के अंडर वाटरिंग की भी निशानी होती है, क्योंकि अगर आपने प्लांट में कम वाटरिंग की है तो उस सिचुएशन में भी प्लांट के पत्ते लटकने लगते हैं। तो ध्यान रखें कि प्लांट सेकुलेंट हो या कोई और, पानी देने में हमेशा ध्यान रखना चाहिए। मैंने पिछले कई वीडियो में आपके साथ शेयर किया है कि हम प्लांट की सॉइल को चेक करके कैसे पानी दें। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देख लें। तो अगर बात करें कलांचो के लिए फर्टिलाइज़र की, जिससे प्लांट पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिले, तो इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे N P K nineteen nineteen nineteen. डेढ़ से दो ग्राम एन पी के लेके हमें एक लीटर पानी में उसे अच्छे से मिला लेना है और उसे अपने प्लांट पर अच्छे से स्प्रे करना है, या फिर आप इसे सॉइल में भी दे सकते हैं। फिर अगर आप इस फर्टिलाइज़र को सॉइल में देना चाहते हैं तो आधा ग्राम एन पी के को आप बढ़ा दीजिए, क्योंकि अगर सॉइल में फर्टिलाइज़र देने की बात है तो हमें पत्तों के मुकाबले सॉइल में फर्टिलाइज़र ज़्यादा देना होता है, मतलब ज़्यादा मात्रा में देना होता है। तो अगर बात करें पेस्ट और इंसेक्ट की, तो इन सर्दी के दिनों में एफिड्स बहुत ज़्यादा प्लांट पर हमला करते हैं और ये एफिड्स ज़्यादातर कलांचो की नई कलियों के ऊपर पाए जाते हैं।
और ऐसा भी कई बार देखने को मिलता है कि पूरे फ्लावर खिल जाने के बाद भी फ्लावर के नीचे एफिड्स चिपके रहते हैं और फ्लावर को कमज़ोर कर देते हैं, जिसकी वजह से फ्लावर बहुत जल्दी मुरझा जाते हैं या टूटने लगते हैं। तो इसके लिए आप किसी केमिकल इंसेक्टिसाइड्स का या ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करें। इंसेक्ट्स का हमला रोकने के लिए हमें प्लांट पर रेगुलरली इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे करना होता है। तो अगर आप किसी भी फर्टिलाइज़र का स्प्रे कर रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपको अर्ली मॉर्निंग स्प्रे करना है या फिर शाम को, सूरज ढलने के बाद, क्योंकि ये दोनों टाइम ऐसे होते हैं कि इस टाइम में सूरज की रोशनी बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होती, जिसकी वजह से दिया हुआ फर्टिलाइज़र प्लांट अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाते हैं। और इसके साथ साथ प्लांट को हरा भरा रखने के लिए लिक्विड फर्टिलाइज़र या फिर organic cow dung liquid fertilizer plant में देना चाहिए, जिसकी वजह से प्लांट फ्लावरिंग तो करेंगे ही, पर प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ भी अच्छे से चलती रहेगी। organicfertilizer को आसानी से हमें घर पर ही कैसे बनाना है, इसके ऊपर हमने पिछले ही वीडियो में बात की है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आप भी बड़ी आसानी से उसे अपने घर पर ही बना सके और अपने प्लांट में अप्लाई कर सके। ये जो हमारा वाइट कलर का kalanchoe का प्लांट है, ये थोड़ा लेट ब्लूमिंग प्लांट है। इस पर हर साल बाकी kalanchoe के पौधों की तुलना में लेट फ्लावर आते हैं। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी गार्डनिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा, तो देखते रहिए gardening info.